नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की अपनी इस कक्षा में। हम लोग नेट जे आर एफ के अंतर्गत इकाई आठ में जो हमारे नाटक लगाए गए हैं उनकी बात कर रहे हैं और इसी क्रम में आज का जो हमारा नाटक है वो है अंजो दीदी। बहुत ही प्रसिद्ध नाटक और सिलेबस का पार्ट है, ये महत्वपूर्ण रहेगा। तो इस क्लास में सबसे पहले हम साहित्यकार के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, उसके बाद नाटक की विशेषता क्या है या किस उद्देश्य के साथ लिखा गया, इसके प्रमुख पात्र कौन है, इसके सारांश क्या, इसके अंदर कथानक क्या है उसको देखेंगे और अंत में इस नाटक से जुड़े हुए कुछ संवादों को देखेंगे जो कि महत्वपूर्ण हो सकते हैं परीक्षा की दृष्टि से। तो जितने लोग जुड़े हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं नाटक लिखा किसने है, तो उपेंद्र नाथ अश्क जी ने लिखा है। ध्यान रखें, कई बार सीधे सवाल बन जाता है नाटककार और नाटक को सुमेलित कीजिए, तो सुमेलित करने के क्रम में आपको साहित्यकार का नाम पता होना चाहिए। अंजो दीदी विधा क्या है, नाटक है, ये भी आपको याद रखना है। उपेंद्र नाथ अश्क जी की बात करें तो उन्नीस सौ दस में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में इनका निधन हो गया था। तो समय भी थोड़ा याद रखें, कई बार साहित्यकारों को क्रम में लगाने के लिए भी पूछा जाता है। तो नाइनटीन टेन से लेकर नाइनटीन नाइंटी सिक्स तक का समय माना जाता है उपेंद्र नाथ अश्क जी का। जन्म कहाँ हुआ था? पंजाब के जालंधर में एक ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था और इनकी स्कूली शिक्षा वहीं से हुई। लाहौर से इन्होंने कानून की परीक्षा पास की थी। साहित्य लेखन की जब इन्होंने शुरुआत की तो बहुत सारे ऐसे साहित्यकार हुए हमारे जिन्होंने उर्दू भाषा में लिखना शुरू किया, क्योंकि उस समय तक जो भाषा जिसका महत्व बहुत ज़्यादा था वो उर्दू उर्दू हुआ हुआ करती थी, जिसको आप साहित्यिक भाषा के तौर पर भी जानते हैं। तो इन्होंने भी उर्दू में ही लेखन कार्य शुरू किया था, लेकिन बाद में ये प्रेमचंद जी के संपर्क में आते हैं और मुंशी प्रेमचंद जी के कहने पर इन्होंने हिंदी में लिखना शुरू किया और आप जानते हैं हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकारों में भी शामिल हुए। उन्नीस सौ तैंतीस में इन्होंने दूसरा जो कहानी संग्रह निकाला था औरत और फितरत, इस औरत और फितरत की जो भूमिका है उसको स्वयं मुंशी प्रेमचंद जी ने लिखा था। तो कभी सवाल बन जाए कि इनके किस रचना की या किस संग्रह की भूमिका प्रेमचंद द्वारा लिखी गई है, तो दूसरा संग्रह था कहानियों का औरत और फितरत, जिसकी भूमिका प्रेमचंद ने लिखी थी। पहला काव्य संग्रह प्रातः प्रदीप जो कि नाइनटीन थर्टी एट में प्रकाशित हुआ था, तो पहला काव्य संकलन भी आप याद रख सकते हैं।
वैसे इनको हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं साहित्य की क्लास में, लेकिन फिर भी मैंने कहा थोड़ा दोहरा लेते हैं। उपन्यास देख देखेंगे तो सितारों के खेल, गिरती दीवारें, बड़ी बड़ी आंखें, पत्थर अल पत्थर, गर्म राख, ये इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं इनकी। गर्म राख, शहर में घूमता आईना, एक नन्ही कंदील है और बांधो ना नाव इस ठाव, ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपने कविता पढ़ी होगी बांधो ना नाव इस ठाव, ये जो कविता है ये निराला जी की है, लेकिन अगर इसी नाम से उपन्यास विधा की रचना पूछ ली जाएगी तो आप ध्यान रखेंगे उपेंद्रनाथ अश्क जी ने यहाँ पर उपन्यास लिखा है और निराला जी ने क्या लिखा है, काव्य लिखा है। इसके अलावा निमिषा नाम का एक उपन्यास इनका है। कहानी संग्रह में बात करें तो अंकुर, नासूर, डाची, इसके अलावा पिंजरा, छींटे है, सत्तर श्रेष्ठ कहानियां हैं, आकाशचारी, पलंग, मुक्त, देशभक्त। कहानियों से ज़्यादा आपको उपन्यास का नाम याद रख लेना है और उससे भी ज़्यादा इनके जो नाटक हैं वो भी याद रखें। नाटकों में देखेंगे तो पराजय है, स्वर्ग की झलक, छठा बेटा, ये जो छठा बेटा है ये भी बहुत प्रसिद्ध कहानियों में इनकी शामिल है। इसके अलावा अलग अलग रास्ते, कैद, उड़ान, तकल्लुफ, पैंतरे और अंजो दीदी। इसमें से अंजो दीदी जो है ये भी महत्वपूर्ण नाटकों में शामिल है। आगे बात करें अंधी गली, इंपॉर्टेंट रचना है, बड़े खिलाड़ी और भंवर। तो कुछ महत्वपूर्ण रचनाओं के साथ ये इनके द्वारा लिखे गए नाटक। कैद नाटक भी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखें। नाटककार के रूप में प्रसिद्ध हैं इनके द्वारा लिखे गए नाटक, और उसमें जो ज़्यादा प्रसिद्ध हैं या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे। एकांकी संग्रह भी हैं, देवताओं की छाया में चरवाहे, पूछा गया सवाल है किसकी रचना है, ध्यान रखें। तूफान से पहले, कैद और उड़ान, इसके अलावा अधिकार का रक्षक और स्वर्ग की झलक महत्वपूर्ण रचना है। साहब को जुकाम है, साहब को जुकाम है, ये बहुत बेहतरीन रचना है, व्यंग्यात्मक रूप में लिखी गई है। जोंक महत्वपूर्ण रचना, पर्दा उठाओ पर्दा गिराओ, इसके अलावा सूखी डाली, भंवर और लक्ष्मी का स्वागत, ये आपने पढ़ा होगा, हमारे सिलेबस में भी हुआ करता था। पापी है, बतासिया, जीवन साथी, आंधी और अंधी गली, इसके अलावा मुखड़ा बदल गया, सिक्का बदल गया, कृष्णा सोबती जी की रचना है। इन्होंने एकांकी लिखी है मुखड़ा बदल गया, तो मिलते जुलते नामों में इसको याद रखें। और चरवाहे नाम की भी एक एकांकी मिल जाती है। काव्य की बात करें तो एक दिन आकाश ने कहा, प्रातः प्रदीप जो कि इनका पहला काव्य संकलन है, दीप जलेगा, बरगद की बेटी और उर्मिया। इसके अलावा बहुत ही प्रसिद्ध संस्मरण है इनका, कहते हैं ये आत्मकथात्मक रूप में लिखा गया संस्मरण है, तो कई बार संस्मरण ना देकर सीधे आत्मकथा विधा में दे दिया जाता है। मंटो मेरा दुश्मन बहुत ही प्रसिद्ध है, इसको याद रखें किसकी रचना है।
फिल्मी जीवन की झलकियां इसके अलावा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा अपनी कम पराई, तो मंटो मेरा दुश्मन, ज़्यादा अपनी कम पराई यह प्रसिद्ध रचनाओं में शामिल है। साक्षात्कार या भेंट वार्ता कहानी के इर्द गिर्द नाम से इनकी प्रकाशित हुई थी। आलोचना लिखा इन्होंने अन्वेषण की सहयात्रा, हिंदी कहानी एक अंतरंग परिचय। इसके अलावा आत्मकथा की जब हम बात करते हैं तो रेखाएं और चित्र, और मंटो मेरा दुश्मन जो मैंने भी कहा आत्मकथात्मक रेखा चित्र है, तो इसको दोनों में ही शामिल किया जाता है। ये तो साहित्यकार से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। अब आते हैं अपने नाटक जो कि हमारे सिलेबस का पार्ट है, अंजो दीदी। आपको कुछ नहीं करना है, कथानक को बहुत ध्यान से सुनना है, कहानी की तरह समझना है। एक बार पूरी कहानी आप समझ जाएंगे, स्टोरी की तरह सुनेंगे इसको, तो जब भी इस कहानी से जुड़ा हुआ कोई प्रश्न आएगा या कोई संवाद दिया जाता है, अगर आपको कहानी पता है तो कथानक पढ़कर या संवाद पढ़कर भी आप थोड़ा सा उसकी जो उसका जो भाव होगा या उसकी जो भाषा होगी उसे अनुमान लगा पाएंगे कि किस कहानी के अंदर ये इसको रखा गया है या किस नाटक से लिया गया है। तो अंजो दीदी प्रकाशन वर्ष क्या है, यहीं से सवाल निकलना शुरू हो जाता है। ये उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ था नाटक, विधा नाटक है आपको पता है। और इसकी मुख्य पात्र अंजलि, जिसको आप अंजो दीदी के नाम से जानते हैं। मुख्य बात यह है कि ये दो भागों में नाटक विभाजित है। पूछ लिया जाए अंजो दीदी नाटक कितने अंकों में है, तो इसके दो अंक हैं और दोनों ही अंक जो है तीन तीन दृश्य लेकर चलते हैं, यानी टोटल दृश्य कितने हो गए, छह। एक अंक में तीन दृश्य हैं, दूसरे अंक में तीन दृश्य हैं, तो टोटल छह दृश्य और दो अंकों वाला ये नाटक है। पहले अंक का स्थान क्या है, यानी जो पहला अंक है, एक सवाल यहाँ से और बनता है, प्रथम अंक और द्वितीय अंक के बीच में कितने वर्षों का डिफरेंस दिखाया गया है, अंतर दिखाया गया है। तो पहले अंक का जो समय है वो नाइनटीन थर्टी थ्री है, उन्नीस सौ तैंतीस में ये कहानी शुरू होती है। गर्मियों का मौसम है और दिल्ली के अंदर अंजलि दीदी के बंगले की बैठक और खाने का कमरा, यानी उनके ड्राइंग हॉल ड्राइंग हॉल का कमरा है, ठीक है, मतलब ड्राइंग हॉल जिसको आप कहते हैं, उसकी कहानी यहाँ से शुरू होती है। अब बात करते हैं दूसरे अंक में स्थान समय क्या है। सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है कि दूसरे अंक और पहले अंक में कितने वर्ष का अंतर है, तो बीस वर्ष का अंतर दोनों में आ जाता है जब कहानी आगे बढ़ रही होती है। तो बीस वर्ष बाद अर्थात नाइनटीन फिफ्टी थ्री का समय है। पहले दृश्य में गर्मियों से कहानी शुरू होती है, दूसरे दृश्य की कहानी सर्दियों से शुरू होती है। जगह वही है, दिल्ली में अंजलि दीदी के ड्राइंग हॉल ड्राइंग हॉल का जो है कमरा है, हॉल नहीं है भाई, हॉल है, ड्राइंग हॉल का कमरा है या ड्राइंग हॉल है, और बैठने की जगह है, साथ में खाने का स्थान है। तो ये कहानी जो है वहीं से शुरू होती है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ये जो बेसिक बातें हैं इनको थोड़ा सा ध्यान रखें।
बात करते हैं अंजो दीदी नाटक का उद्देश्य क्या था। आगे बढ़ते हैं। नाटक का उद्देश्य, या फिर आप कह सकते हैं कि नाटक किस विषय वस्तु को आधार बनाकर लिखी गई है, आखिर ये संदेश क्या देना चाहती है। तो ये नायिका प्रधान नाटक है, सबसे पहले आपको या, याद रखना है। और अश्क जी के सर्वाधिक प्रसिद्ध नाट नाटकों में है और सबसे प्रौढ़ रचना, अगर पूछ ली जाए कि उपेंद्रनाथ अश्क जी की सबसे प्रौढ़ रचना कौन सी है तो वो अंजो दीदी है। इसमें नारी के कठोर नियंत्रण में परिवार में होने वाली विघटन को दिखाया गया है। एक जो है कह सकते हैं कि उच्च वर्गीय परिवार के अंदर एक महिला जो इतना डिसिप्लिन क्रिएट करती है लोगों के ऊपर, अपने घर के ऊपर, या अपने घर को इतना ज़्यादा मेंटेन करके रखना चाहती है कि लोग उससे परेशान हो जाते हैं और उसकी वजह से कहीं ना कहीं वो अकेलेपन का शिकार होने लग जाती है। तो पारिवारिक विघटन को दिखाया गया है। रीज़न क्या था? कठोर नियंत्रण की वजह से। नाटक उच्च वर्ग के खोखले संस्कारों को प्रदर्शित करती है। आप जानते हैं जब समकालीन नाटककारों में आते हैं, साहित्यकारों में आते हैं, तो या तो मध्यम वर्गीय परिवार को ज़्यादातर विषय बनाया गया है। यहाँ पर भी मध्यम वर्गीय, लेकिन मध्यम से थोड़ा सा मतलब संपन्न परिवार है, तो उसको विषय वस्तु के रूप में यहाँ पर रखा गया है। ये नाटक पारिवारिक और मनोवैज्ञानिक है। स्त्री की मानसिकता को प्रदर्शित किया गया है, एक ऐसे व्यक्ति की मानसिकता को प्रदर्शित किया गया है जो सबको अपने हिसाब से ढालने की कोशिश करती है। उसका बेटा क्या बनना चाहता है जीवन में, उसको आज़ादी नहीं है उस चीज़ की। वो चाहती है कि वो जो चाहे उसका बेटा वो बने। उसका पति किस तरह से रहना चाहता है, क्या खाना चाहता है, क्या पहनना चाहता है, उस पर वो नियंत्रण रखने की कोशिश करती है। तो एक ऐसी महिला की कहानी जो खुद यांत्रिक है, यानी यंत्र की तरह, मशीन की तरह काम करती है, और वो चाहती है कि घड़ी की सुइयों के साथ हर कोई उसी तरह से कार्य करे। तो नाटक की पात्र अंजो दीदी जो कि यांत्रिक महिला है और घड़ी की सुइयों के साथ ही उसकी सुबह हो जाती है और उसी के साथ वो चलती है, और इसी यांत्रिकता के कारण उसके जीवन में एकाकीपन आता है, अकेलापन महसूस करती है वो। नाटककार के अनुसार अहम की भावना परंपरागत प्रवृत्ति है, यानी अगर इंसान के अंदर अहंकार आ जाए कि जो मैं चाहूँ मेरे हिसाब से सब कुछ हो, तो ये हर किसी के अंदर खैर प्रवृत्ति होती है, परंपरागत प्रवृत्ति है, लेकिन हर कोई उसको इतना बुरी तरह से जाहिर नहीं करता जैसे अंजो दीदी ने किया है। यहाँ पर कहते जो अपनी मनोवृत्तियों को दूसरों पर जबरदस्ती डालती है, वो ना तो अपनी उन्नति करती है ना ही दूसरों की उन्नति होने देती है। अंजलि को यह भावना कहाँ से मिली थी? अपने नाना जी से मिली थी, क्योंकि अंजलि का जो बचपन है वो नाना जी के संपर्क में बीता। यानी कहते ना, परवरिश जो होती है वो बहुत मायने रखती है। आप बच्चे को किस तरह की परवरिश दे रहे हैं, आगे पूरी लाइफ उसकी उस पर डिपेंड करती है। और जिस तरह की परवरिश, जो संस्कार नाना जी से मिले थे अंजलि को, वो जाकर उसकी लाइफ में सारे दिखाई देते हैं।
जो अंजो दीदी है उसकी भूमिका कमलेश्वर जी ने लिखी और कमलेश्वर जी इसकी भूमिका में क्या लिखते हैं थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा इसको। कहते हैं केवल दो अंकों में और एक ही स्थान पर, यहाँ तक कि एक ही कमरे में जीवन नाटक को इस तरह संजो देता है, संजो देना चमत्कार ही कहा जा सकता है, क्योंकि आप जानते हैं दिल्ली का वही दिल्ली स्थान है, वही अंजो दीदी का ड्राइंग हॉल है, वही खाने का कमरा है जहाँ से कहानी शुरू होती है और उसी के इर्द गिर्द घूमती रहती है। तो एक ही जगह पर दो अंकों में लिखा गया नाटक वाकई में बहुत सार्थक हुआ, ये कहने का मतलब है। अश्क जी के अन्य नाटकों को देखते हुए, उनके शिल्प की बारीकियों को ध्यान में रखते हुए अंजो दीदी नाटकीय विधान और वस्तु निर्माण की एक सीमा अंकित करता है। मतलब नाटक के जितने तत्व होने चाहिए या मंचन के लिए नाटक में जो उपयोगिता होनी चाहिए वो सब अंजो दीदी के अंदर विद्यमान है। इस तरह से एक सफल नाटक आप कह सकते हैं। और जब हम पहली प्रौढ़ कृति कहते हैं तो इस सफलता के आधार पर ही इसको प्रौढ़ कृति कहा गया है। तो ये थोड़ा सा समझ आया होगा किस उद्देश्य के साथ लिखा गया, संदेश क्या था। पात्र परिचय देखें, चूंकि नाटक दो पात्रों दो अंकों में विभाजित है तो दोनों अंक में कुछ पात्र वही हैं, कुछ पात्र आपको नए मिल जाएंगे। पहले पा, पहले अंक में कौन से पात्र हैं तो अंजलि, ध्यान रखें अंजो दीदी का जो नाम है वास्तविक वो अंजलि है। ये नायिका है इस नाटक की, लगभग उम्र इनकी तीस वर्ष है और ये ऐसी महिला है जो सबको अपने हिसाब से बड़े नियम और तरीके से चलाना चाहती है। श्रीपत है जो कि अंजो दीदी का बड़ा भाई, बड़ा भाई नहीं, अंजो दीदी का भाई है, छोटा है, सत्ताईस अट्ठाईस साल की इसकी उम्र है और ये चाहता है कि अंजो दीदी जो ये तानाशाही कर रही हैं घर के अंदर, इससे सबको मुक्ति कैसे दिलाई जाए। तो वो पूरा तरीका अपनाता है कि कैसे इनको समझाया जाए कि भाई जो तुम चाहती हो ऐसा संभव नहीं है। ये बड़ा फक्कड़ स्वभाव का व्यक्ति है, मनमौजी स्वभाव का व्यक्ति है और चाहता है कि सबको आज़ादी मिले अपने तरीके से जीने की। तो ये बदलने की कोशिश करता है अंजो दीदी को। इसके अलावा इंद्र नारायण अंजो दीदी के पति हैं जो कि वकील हैं, अड़तीस चालीस साल इनकी उम्र बताई गई है। ये शुरुआत में शादी के पहले ये भी बड़े फक्कड़ स्वभाव के हुआ थे, बड़े मनमौजी हुआ करते थे, जो मन करता था वो करते थे। लेकिन जैसी शादी हुई, शादी के बाद फिर अंजो दीदी जब आती हैं तो इन पर धीरे धीरे अपना वर्चस्व स्थापित करना शुरू करती हैं और धीरे धीरे ऐसा होता है कि ये भी ना चाहते हुए भी ये उनके कहने के अनुसार चलने लग जाते हैं, डिसिप्लिन पूरा फॉलो करते हैं। हालांकि वो ज़बरदस्ती होता है। आगे एक संवाद मिलेगा जहां से आप समझ पाएंगे इनकी व्यथा क्या है। जब आप पर कोई नियंत्रण करने लग जाए तो आपकी क्या स्थिति हो सकती है, वो इंद्र नारायण के संवाद से आपको समझ आएगा।
इसके अलावा अनिमा है। अनिमा जो है अंजो की सहेली है, जो अंजो का विरोध करती है इस बात में कि तुम सबको मशीन की तरह चलाना चाहती हो। तो अंजो जो है, अंजो का विरोध या उनके मत से सहमत नहीं है कौन? अनिमा। इसके अलावा नीरज जो कि अंजो का पुत्र है, प्रथम अंक में वो लगभग ग्यारह वर्ष का है। मुन्नी जो कि नौकरानी है पच्चीस वर्ष की, राधु नौकर है। नौकर नौकरानी का जिक्र इसलिए हुआ है क्योंकि गलतियां होने पर या समय पर काम न करने पर इनको भी बहुत बुरी तरह से डांट पड़ती है अंजू दीदी के द्वारा। तो समय की पाबंदी हर किसी पर लागू होती है जब तक अंजू दीदी घर में है। चलते हैं दूसरे अंक में। दूसरे अंक में देखो कौन कौन है और कितना बड़ा हो गया है। तो सबसे पहली बात आपको यही याद रखना है, बीस वर्ष का अंतराल है तो जाहिर सी बात है उम्र सबकी बढ़ गई है। नीरज जो कि अंजू दीदी का पुत्र है वो लगभग इकतीस वर्ष का हो चुका है। ओमी जो है, ओमी को याद रखेंगे, नीरज की पत्नी है, अंजलि की बहू है। कहते हैं कि जब ओमी की शादी होकर आई और ओमी जो है उस घर में आती है तो अपनी सास को देखकर, अंजलि को देखकर उसके तौर तरीकों को सीखने की कोशिश करती है और अंत में जब अंजलि आत्महत्या कर लेती है, उसके घर में कौन रह जाती है? उसकी बहू। तो उसकी बहू भी बिल्कुल अपनी सास के नक्शे कदम पर चलती है, वही डिसिप्लिन वो फिर से लागू करने की कोशिश करती है अपने घर में। तो एक प्रभाव जो है अंजलि का किस पर दिखाई देता है? ओमी पर। इसके अलावा नीलम नीलम है। नीलम कौन है? नीरज का बेटा है, ग्यारह वर्ष का है। अन्नो है नीरज की मौसी। नज़ीर है जो कि नीरज का दोस्त है। श्रीपत नीरज का मामा, आप पहले दृश्य में देख चुके हैं। मुन्नी है चपरासी है। इसके अलावा इंद्र नारायण जो कि पति हैं। तो कुछ पात्र वही हैं, इसमें कुछ नए हैं, जैसे ओमी नई पात्र है, नीलम जो है वो नई पात्र है यहाँ पर, नज़ीर यहाँ पर कुछ नया पात्र है। हालांकि इनका बहुत बड़ा रोल नहीं है, लेकिन फिर भी कहानी को आगे बढ़ाने में ये लोग हेल्प करते हैं। तो ये आपको सारे पात्र समझ आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं सारांश की तरफ। सारांश वैसे पूरा जब आप पढ़ेंगे, संवाद बहुत ज़्यादा है, इसमें छोटे छोटे संवाद योजनाएं रखी गई हैं, बहुत लंबे संवाद नहीं है, लेकिन सारांश देखकर मुझे लगता है कहानी आपको स्पष्ट हो जाएगी और अंत में कुछ महत्वपूर्ण संवाद देख लेंगे। तो अंजो दीदी नाटक का कथानक उच्च वर्ग के परिवार से संबंधित है, यानी कुलीन वर्ग जिसको आप कहते हैं, अभिजात्य वर्ग जिसको कहते हैं। नाटक की नायिका है अंजो यानी अंजलि, जिसको नाना जी ने गोद ले लिया था। सवाल बन जाए नाना या नाना को छोड़ दे, सवाल बन जाए अंजलि का बचपन कहाँ व्यतीत हुआ, तो नाना जी के साथ या नाना जी के घर में। उन्हें उनके नाना जी से ही जीवन को नियंत्रित और अनुशासित करने के संस्कार मिले थे। वही बात हो गई, बचपन जैसा व्यतीत होगा वो संस्कार आगे काम आते हैं। ये संस्कार उन पर हमेशा हावी रहते, मतलब हमेशा उस पर अमल करती थी वो। उनके चेहरे पर हमेशा अखंड अहम झलकता था, अर्थात वो कहीं ना कहीं हर किसी पर अपना वर्चस्व स्थापित करना चाहती थी। अपने जीवन के साथ साथ परिवार के सदस्यों, यहाँ तक कि नौकरों के, के जीवन को भी वो अपने अंडर यानी अपने नियंत्रण में रखना चाहती थी।
समय की पाबंदी की सनक अंजलि पर इस कदर सवार थी कि मनुष्य की सहज जिंदगी जो है वो घड़ी की तरह नियंत्रित बनाकर रखना चाहती थी। वही जो शुरुआत में हमने कहा कि जैसे घड़ी की सुई घूम रही है ना, उस घड़ी की सुई के साथ भागती रहो, एक एक मिनट एक एक सेकंड आपके लिए बहुत कीमती है, कुछ उस तरह का भाव था। अब नाटक की शुरुआत कहाँ से होती है? बैठक रूम से होती है, ड्राइंग हॉल से होती है। नाश्ते में देरी होती है, शुरुआत यहीं से हो रही है कि नाश्ते में देरी, आठ बजे तक नाश्ता जो है वो मिल जाना चाहिए, ध्यान रखें। लेकिन जैसे ही देरी हो जाती है, मुन्नी जो कि नौकरानी है, अंजू दीदी उस पर बहुत बुरी तरह से गुस्सा होती है और ये गुस्सा वो जाहिर भी करती हैं, बोलकर डांट लगाती हैं उसको। और ऐसा नहीं है कि केवल नौकरानी पर, परिवार के किसी भी सदस्य को इस तरह से लापरवाही करते देखकर वो हमेशा गुस्सा होती थी, चाहे उनका बेटा हो चाहे उनका पति हो। वो अपनी सहेली जो कि अनिमा है उनसे बात करते समय कहती है, ये बहुत महत्वपूर्ण कथन है, ध्यान से देखिएगा, कि जिंदगी स्वयं एक महान घड़ी महान घड़ी है। हमारी जो जिंदगी है वो किसी महान घड़ी के समान बताई है। प्रातः संध्या उसकी सुइयां हैं, यानी सुबह शाम जो समय व्यतीत हो रहा है वो उस आ, हमारी जिंदगी की सुइयां हैं, नियमबद्ध एक दूसरी के पीछे घूमती रहती हैं। मैं चाहती हूँ मेरे घर भी घड़ी की तरह ही चले, मेरे घर के सभी लोग जो हैं वो घड़ी की तरह चलते रहें, हम सब उसके पुर्जे बन जाएं। किसके? घड़ी के, इस समय रूपी घड़ी के पुर्जे बन जाएं और नियम पूर्वक अपना अपना काम करते जाएं। तो इससे जाहिर होता है कि उनकी मानसिकता क्या है। इंसान घड़ी की सुइयों की तरह बिल्कुल नियम से बंधा हुआ चले, समय का पाबंद हो, ये उनकी इच्छा है। और सिर्फ अपने तक ही नहीं है, पूरे परिवार को उसी पुर्जे में शामिल कर लेना चाहती हैं। सुबह आठ बजे ही सबको नहा धोकर, ध्यान रखें कितने बजे का समय बताया है, सुबह आठ बजे एग्जैक्ट टाइम है ये। नहा धोकर मेज की टेबल पर उपस्थित हो जाना पड़ता था। उस समय तक नाश्ता नहीं पहुंचने पर मुन्नी को डांट पड़ती थी। क्यों? क्योंकि नाश्ता बनाने का काम मुन्नी का हुआ करता था। अंजो दीदी की अहमवादिता के कारण विचारों और मान्यताओं को दूसरों पर जो थोक थोपने का बहुत ज़्यादा प्रयास करती थी। उनको लगता था कि जो मैं चाहती हूँ वही बिल्कुल ठीक है, हर कोई मेरे हिसाब से चले। इंद्र नारायण कौन है? अंजलि के पति हैं। विवाह के पहले बड़े मनमौजी, फक्कड़ और लापरवाह थे। उनका व्यक्तित्व इतना सशक्त नहीं था, किंतु उन पर भी अंजलि का अहमवादी प्रभाव हावी हो जाता है। उनके नियंत्रण और अनुशासन का कठोर चक्र जो है उन पर भी हावी होता है, वो भी जैसा कहते हैं वैसा करना पड़ता है। अनिमा जब कहती है कि जीजा जी को तो बड़ा बुरा लगता होगा इस तरह का बंधन। अनिमा कौन? अंजलि की सहेली। क्योंकि उसको पसंद नहीं है अंजलि जो भी कुछ कर रही है, तो इसलिए वो व्यंग के रूप में पूछती है कि जीजा जी को बड़ा बुरा लगता होगा जब अंजलि उनको इस तरह से नियंत्रित करती होगी। तब देखिए जीजा जी का संवाद, और यहाँ से आपको उस व्यक्ति की मनोदशा का पता चलेगा जो दूसरों के नियंत्रण में रहने को मजबूर है, खुशी में नहीं रह रहा है, मजबूरी में रह रहा है। वो कहते हैं, वो जो उनकी सहेली है अनिमा, वो क्या कहती है कि जीजा जी को बड़ा बुरा लग रहा होगा। तो कहते हैं बुरा, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये अंजलि का कथन है, अंजो दीदी का कथन है। अंजो दीदी कह रही हैं कि बुरा बड़े सिटपिटाए थे पहले पहल। सिटपिटाए मतलब जाहिर सी बात है कोई आप पर नियंत्रण करने की कोशिश करेगा, आसानी से आप नहीं आ, होना चाहेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है स्वतंत्रता सबको पसंद है। तो कहते हैं बड़े सिटपिटाए थे पहले पहल, पर मैं इन्हें ले ही आई अपने ढंग पर। सच कहती हूँ, मुझे नीरज पर इतनी जान नहीं खपानी पड़ी जितनी तुम्हारे जीजा जी पर। नीरज कौन? उनका बेटा। कोई भी तो अकल नहीं ना थी, ना सफाई का ख्याल था ना समय का। जानती हो कितनी माथा पच्ची करनी पड़ी है इसके साथ, कितनी भूख हड़तालें की हैं, कितनी बार रूठ कर पीहर जा जा बैठी हूँ। अर्थात अपनी बातें मनवाने के लिए सारे जतन करने पड़े, तब जाकर इंसान के पास जब कोई चारा नहीं बचेगा तो क्या करेगा भाई, ठीक है घर में शांति चाहिए, तुम जैसा चाहो वैसा ही सही। तो कुछ इस तरह से इन्होंने ये बात रखी है कि मतलब मजबूर किया गया उनको इस तरह के नियम अपनाने में। इंद्र नारायण को नहीं चाहते हुए भी अंजू के अनुशासन और व्यवस्था को ओढ़कर जीना पड़ता है। वे चाहकर भी चाट पानी की बताशे नहीं खा सकते। जो व्यक्ति मनमौजी स्वभाव का हो, खाने पीने का आ, मतलब एक उसको अच्छा लगता हो बाहर जाके भाई गोलगप्पे खाने हैं, चाट पकौड़े खाने हैं, लेकिन अब वो सब कुछ बंद करना पड़ा। बट ये है कि वो प्रेस किया हुआ कोट पहनता है, पतलून है, टाई सब कुछ लगाता है, एक सभ्य इंसान दिखने की कोशिश करता है, क्योंकि अंजू उसको ऐसा दिखाना चाहती है। अब बात करते हैं अंजू के भाई की। ये बिल्कुल उनके उलट है। अंजू का भाई श्रीपद बिल्कुल विपरीत स्वभाव का है, मनमौजी, फक्कड़ घुमक्कड़, अपनी जिंदगी में कोई भी कड़ा नियम वो अपनाता नहीं है। जब जो चीज़ चाहे उसका करने का तब वो करता है, मतलब खुश रहता है। श्रीपद अपने भांजे से पूछता है एक बार कि तू क्या बनना चाहता है। यहाँ से पता चलता है कि एक माँ कैसे अपने बच्चे पर अपने सपने लादना चाहती है। वो कहता है कि मैं क्रिकेटर बनना चाहता हूँ। यहाँ से सवाल बन जाए कि अंजलि का बेटा क्या बनना चाहता था, तो वो क्रिकेटर बनना चाहता था। अंजो द्वारा समय के अनुसार नीरज को सिर्फ दो घंटे खेलने के लिए मिलते थे, यानी अंजो को लगता था कि क्रिकेट खेलना समय की बर्बादी है। क्योंकि बेटे का इंटरेस्ट क्रिकेट में है, लेकिन उसको केवल कितने घंटे मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए, खेलने के लिए दो घंटे मिल रहे हैं, जो कि कम है। क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि वो कहती है कि क्रिकेट बड़ा निकम्मा खेल है, चोट लग जाती है। वो अपने बेटे को क्या बनाना चाहती है? डिप्टी कमिश्नर बनाना चाहती है। अब यहाँ से सवाल एक और निकल जाता है कि अंजू अपने बेटे को क्या बनाना चाहती है, ध्यान रखें डिप्टी कमिश्नर, लेकिन बेटा क्या बनना चाहता है? क्रिकेटर। तो देखिए कैसे जो आधुनिक माँ बाप है ना, कहीं ना कहीं ये कहानी प्रासंगिक नज़र आती है। बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जो अपने सपनों को अपने बच्चों पर थोपते हैं। हालांकि आजकल थोड़ी सी जागरूकता आ, कह सकते हैं सोशल मीडिया के माध्यम से कि बच्चों को उनके सपने पूरे करने दो, जो करना चाहें वो करें। लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी लोगों को लगता है कि नहीं, सोसाइटी के अंदर स्टेटस बनाना है, तो जो हम चाहते हैं हमारे हिसाब से हमारा बच्चा अपना करियर चूज़ करे। तो वो प्रेशर जो है पेरेंट्स का बच्चे कई बार झेल नहीं पाते हैं। कुछ आपने कई बार न्यूज़ में देखा होगा, कुछ गलत कदम भी उठाते हैं। तो कहीं ना कहीं उस तरह की मानसिकता यहाँ पर अंजो दीदी की दिखाई गई है। इस प्रकार अंजलि अपनी इच्छाओं को अपने बेटे पर लाद कर उसकी इच्छाओं का गला घोंट देती है। मनोविज्ञान के अनुसार, यानी साइकोलॉजी की बात करें तो इच्छाओं का कभी भी दमन नहीं करना चाहिए, परंतु अंजो के घर में तो किसी की इच्छा का कोई सम्मान नहीं किया जाता। वो अपने घर वालों पर अपनी पसंद, अपना विचार, अपनी आदतें थोपती चली जाती है। मनुष्य अपने जीवन को व्यवस्थित और सुचारू बनाने के लिए कुछ नियम बनाता है, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखें, जरूरी नहीं है कि जो नियम आपके लिए ठीक है वही नियम सबके लिए ठीक है। जो आप सोचते हैं कि या ये सही है वो सबके लिए सही है, ये सोचना गलत है। परंतु कुछ लोग अपने ही नियमों और बंधनों के अनुसार सबको चलाना चाहते हैं, बिल्कुल अंजू की तरह। इनके घर में नियम की पाबंदियां अत्याचार की सीमा को पार कर जाती हैं। अंजलि के पति इंद्र नारायण के संवाद से स्पष्ट होता है। अच्छा, इनका भी संवाद महत्वपूर्ण है, देखिएगा। कहते हैं और अंजू जैसे चलाती है वैसे चलते जाते हैं। संवाद में क्या है कि अंजू जैसे चलाती है वैसे चलते जाते हैं। का अंजू, का अंजू मतलब अंजू को संबोधित करते हुए, जैसे उनकी जो महिला मित्र हैं जब वो सवाल करती हैं, अंजू ने पहले जवाब दे दिया, उसी को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, दिया कभी शिकायत का मौका हमने तुम्हें, हंसते हुए। दिन में तीन बार नहाते हैं। देखिए भाई कितनी ज़्यादा पाबंदी है, कितना ज़्यादा परिवार के अंदर आप डिसिप्लिन क्रिएट करने की कोशिश करें, तानाशाही कर रहे एक तरह से। दिन में तीन बार नहाते हैं, चार चार बार हाथ पाँव धोते हैं, कम से कम चार बार खाते हैं और पांच बार कपड़े बदलते हैं। सफाई, वक्त की पाबंदी, सभ्य समाज के तौर तरीके, सबका पूरा पूरा ख्याल रखते हैं। हंसते हुए कहते हैं कि अंजू के साथ शादी करने के बाद पता लगा कि हम तो अछूत थे, इसने आकर हमारा उद्धार कर दिया है। ये वास्तव में कोई हंसी मजाक की चीज़ नहीं है, एक व्यक्ति की पीड़ा है जो व्यंग के माध्यम से निकल रही है। आपको कहा जाए दिन के तीन चार टाइम नहाना है, इंसान दो चार दिन नहाएगा, जाहिर सी बात है कब तक आप इसको फॉलो करोगे। लेकिन जिस इंसान को पूरी ज़िंदगी उसके साथ बितानी है और उसी के हिसाब से चलना है, तो उसके लिए शायद थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ये काम। इंद्र नारायण के संवाद से उनकी व्यवस्था स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, क्योंकि जो व्यक्ति पहले फक्कड़ मनमौजी हुआ करता था, अब वो किस तरह से दूसरे के कहे अनुसार चल रहा है। कहते हैं ना, स्प्रिंग जितना तेज दबाई जाए वो उतना ही उछलता है। तो वो बिल्कुल दबा हुआ व्यक्ति है और जैसे उसको मौका मिलता है अपनी बात कहने का, वो बिल्कुल आ, अपनी बात, अपनी व्यवस्था जो है जाहिर कर देता है। एक दिन इंद्र नारायण का साला यानी श्रीपद उन्हें दिलरुबा होटल ले जाता है। होटल का नाम भी मेंशन है। दिलरुबा होटल में ले जाता है जहां उन्हें शराब पिलाता है। स्थिति में जब वो घर पहुंचते हैं तो अंजू के अहम को चोट लगती है और उसको लगता है कि जो डिसिप्लिन हमने क्रिएट किया था, जो व्यवस्था अपने घर में बना रखी थी, अब वो कहीं ना कहीं बिखरने लगी है। अब इंद्र नारायण जी का शराब पीकर आना रोज की बात हो गई, यानी एक दिन उन्होंने पिला दिया तो इंसान इतना ज़्यादा दबा हुआ है कि उसको कोई माध्यम नहीं मिल रहा है अपनी बात रखने का, तो वो क्या करेगा, शराब का सहारा लेने लग गया है। और एक दिन उसने वैसे ही लिया होगा, दूसरी बार उसने उसको थोड़ा सा राहत महसूस हुई होगी, तो इस चक्कर में अब वो रोज शराब पीकर आने लगा, जो अंजू के लिए सहन करना असहनीय था। यह देखकर वो जहर खाकर आत्महत्या कर लेती है। यानी अपने पति का इस तरह से डिसिप्लिन को तोड़ना कहते हैं, अपने अहम को नहीं छोड़ा उन्होंने, आत्महत्या करना स्वीकार किया, लेकिन अपने द्वारा बनाए गए नियम को तोड़ना स्वीकार नहीं किया। लेकिन उससे पहले वो बहू के रूप में ओमी को पसंद करके ले घर ले आई थी, मतलब बेटे की शादी कर दी थी मरने से पहले। अब बहू भी उससे सीखकर उसी रास्ते पर चलने लगी है, ध्यान रखें, जैसा अंजू करती थी। अंजू के मृत्यु के बाद भी उसका कायदा कानून बरकरार था, क्योंकि उसकी बहू ओमी उसको आगे बढ़ा रही थी। अंजू की मृत्यु के बाद इंद्र नारायण ने शराब पीना छोड़ दिया, उनको भी अपनी गलती का एहसास हुआ होगा और अब वो भी बड़े स्ट्रिक्टली उन्हीं आदर्शों पर चलने लगे हैं जो आदर्श अंजू के द्वारा बनाए गए थे। यानी समय के साथ अपने आप को मशीन की तरह चलाते चले जाना। तो ये कुछ कहानी थी। कहानी के सारांश में अगर इन शॉर्ट आप देखें तो एक ऐसी महिला की कहानी है जो सबको अपने हिसाब से चलाना चाहती है और बहुत ही पाबंदियों के साथ चलाना चाहती है। वो किसी और का कहना या आप कह सकते हैं किसी और के अनुसार चलना खुद पसंद नहीं करती, बल्कि सब उसके अंडर में रहे, बस वही इसकी इच्छा है। बात कर लेते हैं कथन की। तो कथन इसके महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनिएगा। कथन सुन के भी आपको थोड़ी सी कहानी समझ आ जाएगी, कहानी का भाव समझ आएगा। हम बात करें अनिमा। अनिमा के संदर्भ में लेखक ने क्या कहा है कि अनिमा उस मुक्त मृगी सी लगती है जो जाल के बंधन से अनभिज्ञ है, यानी किसी प्रकार का बंधन वो स्वीकार नहीं करती या उससे परिचित नहीं है। उसके बनाव, श्रृंगार और पहनावे से पूरी बेपरवाही टपकती है, अर्थात वो खाने में, पहनने में पूरी तरह से स्वतंत्र है, कुछ भी पहन सकती है, कहीं पर भी आ जा सकती है, बंधन से वो अनजान है। कौन है अनिमा? सहेली है, ध्यान रखेंगे। इसके अलावा देखो कुछ संवाद है, संवाद थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। जैसे घर के भाग्य का पता देहरी से चलता है, देहरी मतलब जो सामने का दहलीज जिसको आप लोग कहते हैं। जैसे घर के भाग्य का पता देहरी से चलता है, वैसे ही मालिकों के स्तर का पता नौकरों नौकरों के पहनावे से चलता है। गंदे नौकरों से नाना जी को बड़ी चिढ़ थी। यानी घर के नौकर ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, किस ढंग से वो रह रहा है, इससे उसके मालिक की हैसियत का पता चलता है। ये किसका कथन है? अंजलि का कथन है। आ, कहते हैं वक्त की पाबंदी सभ्यता की पहली निशानी है। जो वक्त का पाबंद है वही सभ्य है, अंजलि के अनुसार। सुघ कहते हैं सुघड़ापा हर स्त्री का गहना है और सदाचार पुरुष का। देखो यहाँ से सवाल बन जाए कि इस नाटक के अनुसार स्त्री और पुरुष का गहना क्या है, तो सुघड़ होना यानी सुघड़ापा स्त्री का गहना है और सदाचारी होना पुरुष का गहना है। इसके अलावा आप कथन देखते हैं अंजलि का, जीवन स्वयं एक महान घड़ी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है। प्रातः संध्या इसकी सुइयां हैं, नियमबद्ध एक दूसरे के पीछे घूमती रहती हैं। मैं चाहता हूँ मैं चाहती हूँ मेरा घर भी घड़ी की तरह चले, हम सब उसके पुर्जे बन जाएं और नियम पूर्वक अपना अपना काम करते जाएं। अंजलि का कथन है। अपने घर को तुमने घड़ी सा बना रखा है, सब मानो उसके पुर्जे हों। किसने कहा? अनिमा ने कहा था ये। तब वो कहती है कि हाँ, मैं चाहती हूँ कि सब मेरे घर में घड़ी के पुर्जे की तरह रहें। मेरे ख्याल से आचार व्यवहार के सभी कानून कायदे शादीशुदा लोगों के अधेड़ दिमाग की उपज हैं, इसलिए मैं ब्याह की कल्पना ही करता रहता हूँ, उसके बंधन में नहीं फंसता। श्रीपत कहता है। उसको लगता है कि शायद शादी के बाद इंसान एक बंधन में बंध जाता है, क्योंकि वो अपनी बहन को ऑलरेडी ऐसा करते हुए देख रहा था, इसलिए वो शादी नहीं करना चाहता। इस घर के लोग भी पुर्जे हैं, कसम भगवान की, मशीन के पुर्जे। श्रीपत ने अपनी बहन से कहा था ये, इस घर के लोग सब पुर्जे हैं। अब दूसरे अंक में कुछ कथन है, देखिएगा। ओमी जो कि बहू है, आपने पढ़ा कि ओमी भी अपनी सास के नक्शे कदम पर चलती है और उसी को फॉलो करती है। भाई सारे नियम फिर से घर में लागू होने लगे हैं। तो कहती है कि मंदिर में जैसे पूजा का समय बंधा होता है और पुजारी चूक जाए तो दिन भर उसके मन में खटक रहती है कि उससे अपराध बन आया है। इसी तरह मुझे भी लगा कि ठीक आठ बजे नाश्ता मेज पर ना आया तो भारी अपराध हो जाएगा। यानी अगर आपने समय की कदर नहीं की तो उसके लिए आपको अपराध बोध हो रहा है। पूरा सिखा दिया है अंजलि ने अपनी बहू को, आठ बजे से लेट हो गया तो इसका मतलब उसने अपराध कर दिया है। एक कमिश्नर और एक गवर्नर, कहती हैं एक कमिश्नर और गवर्नर एक प्रांत पर राज्य करता है, राज करता है, राज नहीं करता, राज करता है, पर कवि की हुकूमत देश विदेश तक फैलती है। यहाँ कवि के विषय में या कवि के महत्व के विषय में श्रीपत का ये कथन है। अगर इस तरह का कोई कथन आए और उसमें कवि की बात हो, कवि के महत्व की बात हो, तो श्रीपत का कथन होगा, इसको ध्यान रखें। अंजू दीदी की सनक, उनके जुल्म, उनके तिलिस्म को तोड़ना जरूरी है ताकि इस घर के लोग अपना अपना जीवन जिए।
जो श्रीपत है ना, वो देखता है उसकी बहन कैसे सबको मशीन की तरह चला रही है, तो वो आता है उनके घर में सिर्फ इसलिए कि उसको बदल सके, और इसी बदलाव के तहत वो अपने जीजा जी को ले जाता है जब शराब पिला कर लाता है। जब इंसान मशीन बन जाएगा तो वो दिन दुनिया के लिए सबसे बड़े खतरे का दिन होगा। इंसान का मशीन बनना सनक ही का दूसरा नाम है। ये वाला जो कथन है आपने इतना ही याद रख लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इंसान का मशीन बनना सनक का दूसरा नाम है, यानी वो सनकी हो गया है एक तरह से, पागलपन की निशानी है श्रीपत के अनुसार। इसके अलावा क्रिकेट के कप्तान और कमिश्नर कवि के सामने क्या ठहरेंगे, वे दोनों घूमते तारों की तरह चंद दिन अपनी रोशनी दिखाकर चल देते हैं और कवि जो होता है वो ध्रुव तारे की तरह चमकता ही रहता है। तो सवाल यहाँ से बहुत छोटा सा बन जाए कि नाटक के नाटक में किस पात्र के अनुसार जो कवि है वो ध्रुव तारा है या ध्रुव तारे की तरह चमकता है, तो श्रीपद का ये कथन है। इसके अलावा जरा सी गलती पर अपनी सनक में तुमने मेरे पांच बरस रेगिस्तान बना डाले अंजू। यहाँ पर ना एक तरह से मन की भड़ास निकाली जा रही है कि तुमने मेरी अपनी सनक की वजह से, यांत्रिकता की वजह से मेरे पांच बरस रेगिस्तान बना दिए, यानी मेरी जिंदगी ऐसी कर दी है, कोई खुशी नहीं है। ये किसका कथन है? अंजू के पति का कथन है, इंद्र नारायण का कथन है। तो ये कथन, अब कथन ज़्यादातर सवालों में आपको ऐसे आएंगे, कैसे आप पहचान पाएंगे कि इस नाटक के कथन हो सकते हैं? समय की पाबंदी की बात होगी, स्ट्रिक्टली समय को फॉलो करने की बात होगी, या मशीनीकरण की बात होगी, यांत्रिकता की बात होगी, घड़ी की सुइयों की बात होगी, है ना, घड़ी की सुइयों या कवि की बात होगी। यहाँ पर कवि को आपने देखा किस तरह से दिखाया गया है। तो कुछ ऐसे शब्द अगर आपके संवाद में मिल जाते हैं तो वो ध्यान रखना है अंजो दीदी से लिया गया संवाद हो सकता है, ठीक है, क्योंकि नाटकों में जितने भी नाटक आपने पढ़े, बहुत मतलब ऐसा कोई नाटक है नहीं जो विषय वस्तु मिलती जुलती हो। तो ये एक नाटक ऐसा है जो इस तरह की चीज़ों को उजागर करता है। तो फिलहाल इस क्लास में इतना ही। मुझे लगता है स्टोरी आपको समझ आई होगी, कहानी का संवाद देखकर थोड़ा सा आइडिया लगा होगा, अंदाज़ा लगाने का। और अगली जो क्लास होगी उसमें देखेंगे हम लोग क्या कर सकते हैं। फिलहाल इस क्लास को यहीं समाप्त करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।